वो देखे ना वो मुलक चला रहे हैं अपना आमों का मकाबला नहीं कर से पाकिस्तानी वैगनर का समान इंडिया से समान आ रहा हमें पता है ना सारा समान वहां से संबड हो गया रहा है उसका कंप्यूटर उसका पार्स इंडिया से आ रहा है लेकिना पाकिस्तान गाडी की तो देख लें, 90s के दोर में इंडिया के अंदर सिर्फ आपको इंडिया की एक आदी गाड़ी मिलती थी और बाहर की इंपोर्ट कोई नी थी और उन्हें अपनी इंडिया के जितने बड़े आटो मैनुफेक्चरर रहे वो हार्ले डेविट सानो यह वो दुनिया की कोई भी क हम सिरफ दूसरों के गाड़िया मनिफेक्चर करें यह सत्रा मॉडल है इसका मांग रहे है साधे नोह लाक रुपया और विदाउट एसी गाड़ी आपको बड़ी महंगी नजर आती है और खास करके दो तीन सालों में तो गाड़ियां इतनी महंगी हो गई है कि शायद जो म आदमी अगर गाड़ी खरीदने का सोच भी रहा था तो शायद उसकी सोच से भी बाहर है विदाउट इसी गाड़ी यह सड़े नोह लाक रुपय की पाकिसान में नहीं गाड़ी तो आम पपलक की जो आना पहुंच से बहुत दूर हो गई है कंपैरेजन की बात करें बहुत आप से लोग कंपैरेजन करते हैं हमारा जो प्रोसी मुल्क है भारत के साथ के बहाँ पर तो गाड़ी सस्ती है नमस्कार दोस्तो मैं हूँ लक्ष अगर आप डिरेक्टली वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो के ऊपर टाइमर सो कर रहा है आप वहां तक स्किप करके डिरेक्टली सीधे वीडियो देख सकते हैं अगर हम इस वीडियो की बात करें तो दोस्तो इस वीडियो में कुछ पाकिस्तानी लोग इंडिया में और पाकिस्तान में कार के दामों के बीच में इतना क्यों फरक है इसके बारे में बात कर रहे हैं दोस्तो मैं आप लोग को बता दूं क्योंकि इंडिया में कार की मैनुफेक्चिरिंग होती है कार के सारे पार्ट्स कार के एसेंब्लिंग सब कुछ इंडिया में होता है जबकि पाकिस्तान में ऐसा कुछ नहीं होता वहां कोई भी कार की मैनुफेक्चिरिंग नहीं होती बलकि दूसरे दूसरे देशों से कार के पार्ट्स मंगा के वहाँ साइध ही कोई कार की एसेंबलिंग होती है जबकि maximum number of cars को दूसरे देशों से directly मंगाया ही जाता है अगर कोई कार दूसरे देशों से आता है तो उस पे import tax लगाया जाता है जिसके कारन कार की rating बढ़ जाती है तो दोस्तों आप लोगों का ज़्यादा time ना waste करते हुए सिधे चलते हैं बीडियो पे जाने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान में गाड़ियां क्यों महेंगी हैं पाकिस्तान के अंदर आपके लिहाज से जो हमारी महरान है लोकल मैनुफेक्श्रिंग है वो गाड़ी कितने की मिल रही है आज का 10 लाग की 11 लाग रभी कि जिसमें कोई future नहीं नहीं है जेपान जो गाड़ी बनाता है 15 लाग 20 लाग रभी की जापणिस गाड़ी मिल ज्यती है उसमें बंदे की safety है लोकल गाड़ी पाकिस्तानी गाड़ी में 20-20 लाग रभी की 30 लाग रभी जो वैइगन आ रहा, ना उसमें एर बैग music ना उसमें power window है, ना उसमें ये हकीकत भी है कि जो 20 साल पुरानी गाड़ी है वो भी अगर आप खरीबने जाएं तो उसकी भी कीमतें आस्मान से बाते करती हैं हला कि तरक्य जाफता मुमालिक में अगर आप जाएं तो वहां पर जो पुरानी गाड़ी है उसको जान चुड़ाना आपके लिए एक बहुत यह गाड़ियों के मार्किट के आजकल बड़ा रेड हाईउ वें हैं क्या वज़या है यहाँ पर पाकिस्टान की सबसे सस्ती गाड़ी कीमत तो बताएं कितनी है सबसे गढ़ सस्ती गाड़ी महरान हो दिर जिसके बीवी कीमत 12 लाग रुपे पहुंचे इस तेम सस्ती गाड़ी 25 लाग रुपे गया पाकिस्तान के अंतर आप इसके बारे में थोड़ा बताएगा प्राइस वगरा फीचर वगरा यह सत्रा मॉडल है इसका मांग रहे हैं साड़े नो लाक रुपया ठीक है तो इसमें दो तिन पीस टाच भी है और विदाउड एसी गाड़ी साड़े नो लाक रुपे की पाकिस्तान में इसमें एर ब खासा फरक नजर आता। एक जो सबसे बड़ा और पाकृत्सनी olan की में मैं बात करना हूं किㅋㅋ दस लाक रुपए की रेंज मैं दस लाक रुपय कम पैसे नहीं होते आपको इस कोई गाड़ी भारत में पाकस्तानी यह इस वी अगालत में सुने जो सब्सक्राइन शॉर यह रिंक हो रही हैं जब कि पाइसे से grape हम कोई को वी वन हम सब्सक्राइन से अब。。 पास ऐसी गाड़ीं क्यों नहीं हम अभीता बना आ पारे सर ये तो हमारे जो कंपनी वाले सुजुकी वाले सुजुकी वाले यारस है उसमें फीच्व है लोकल गारियों में आलटो में पाकिस्ताई कल्टस में वैगनऊर में MHz के फूच्व कंष्व निया से टिनी एंसान की जो हमारे पाकिस्ताई्टा वला या बहुत बदा ड़की है इनको कोई पूछ नहीं है इनको झोछ पूछ है का जो पूछYa तो यहां पर एक कमपैरिजन भी आपको थोड़ा देते चलें के फर एक्जामपल जो हमारी टीम ने भी रिसर्च की है कि भारत में अगर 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 पाकिस्तान में इसी ऑल्टो की बात करें तो इस वक्त उसकी जो स्टाटिंग प्राइस है वहां पर वहां पर बारा लाक रुपए है और बारा लाक में भी आपको उसमें एसी और बाकी फिसलिटीज उस गाड़ी में नहीं मिलती है यह सिर्फ एक ब्रैंड की बात हो रही है इसके इलावा भी अगर आप देखें तो बहुत से आपके पास ब्रैंड है मसलन रैनो है उसकी कीमत कुई प बड़ा जरूरी है यह तो गाड़ियों का कमपैरेजन किया है जो भारत में इस वक्त आपको मॉडल मिल रहे हैं वो लेटिस्ट मॉडल की गाड़ियां आपको नज़र आएंगी वहाँ पर पाकिस्तान में पुराने जेनरेशन की गाड़ी एक उसकी एक्जांपल आपको च अगले मा रिलीज होने जा रही है और उसकी कीमत देखें वो पाकिस्तानी रुपो में 11,44,000 रुपे बनती है तो इतना ज्यादा फरक है शहबाज कि यह देखें और मेरे खाल में जो सबसे बड़ा जो फैक्टर है कि यह भारत के अंदर ज्यादा तर जो गाड़ियां प्र कि यह सुरें यह वो